हेलो गाइज वेलकब टू फैक्ट हैवन आज मैं आपको ऐसे जानवरों के बारे में बताऊंगा जिससे आपने कभी नहीं देखा होगा और नहीं सुना होगा पहला है बॉब फीस प्रक्तिकी बनाए हुई कोई भी चीज या जीव कभी बसूरत नहीं हो सकती फिर भी पता नहीं क्यों लोग बॉब फीस को नहीं का सबसूरत जीव मानते हैं इस फीस के पास मास की भरमार है लेकि मसल्स की कमी और इसी कारण यह समुन्दी स्था पर बिना अपनी उज्जा को खत्म की असानी से तैर सकता है यह मसली समुन्द में करीब 500 मीटर नीचे पाई जाती है इस तरह के मसलिया तस्मानिया और अस्टेलिया वारे समुन्द में पाई जाती है यह मसली केकड़े और कुछ छोटे जीवों को खाकर अपना पेट भरती है दूसरा है नर्वाल अंटार्टिक मासागर में पाई जाने वाली नर्वाल एक छोटे दातों वाले वेल है लेकिन यह अन्य वेलों को बिल्कुल विप्रीथ होते हैं क्योंकि इनके पास एक लंबी तलवार नुमा नोगदात दात जासे होते हैं इस नुकिली की लंबाई 9 फिट तक हो सकती है लेकिन माता नर्वाल में इतनी लंबी नोग देखने को नहीं मिलती नर्वाल नरों के यह लंबे नुकिले दात मादा को आगसित करने में आम भूमिका अदा करते हैं इनकी यह लंबे दात मादा के साथ संभूख करने और पति दुंदियों से लड़ने में सायक होते हैं इन नर्वाल का अधिक्तम वजन दो टन तक होता है और यह नर्वाल मचली खाते हैं और कुछ ना मिलने पर जिंगा भी खा लेते हैं थिसरा है सायगा मिरिग जो की विलुप्त होने वाली मिरिग की प्रजाती है यह प्रजाती सिर्फ कजाकिस्तान और उसके पाड़ी अलाकों में पाई जाती है हर साल कई सायगा मार जाते हैं क्योंकि इनका सिकार कर लिया जाता है साइगा की नाग इस जीव को अलग अलग वातावरण से सुद्धवा लेने के काम आती है साइगा मिर्ग की लंबाई 90 सेंटिमेटर तक होती है साइगा की मरदाना नस्र 50-60 मिर्गों का एक जुंड बनाते है मौसम गर्भ होने पर यह जानवा इधर उधर प्रस्तान करते है छोता है ग्लोबिन सार्क यह प्रजाती 130 मिलियर साल पुरानी है इसी कारण इसे जीवी जीवा सम्माना जाता है इनका लंबा मूँ और मजबू जबड़ा इन्हें दुनिया में सबसे अजीब और अनोखा जानल बनाता है यह मस्ली समुद में 1900 मीटर की गराई पर पाई जाती है इनके मूँ के बीतर बेहद नुकिले और बड़े कील जैसे दात होते है और इनका खास बोजन ड्रैगन फिस और रैटल होता है पासवाई ग्लोकस अंडलाटिकस नीली स्रक प्रजाती का यह जीव ब्लू ड्रैगन का नाम से प्रसिद्ध है यह जीव ज्यादा तर गराम पानी वाले समुद में मिलते है यह हमेशा समुद की सता पर उपर तयाता हुआ दिखता है क्योंकि इनके पेट में गैस बरी होती है छटा है वेनरजुएला पोडल जिसे 2009 में वेनरजुएला में खोजा गया था आर्थर रैंकर एक व्यक्ति थे जिन्होंने पोडल को ढून निकाला था हलाकी पोडल लेटी नाम नहीं है क्योंकि यह नहीं पता कि एक किस परिवास समंदीत है और इस पोडल को अभी तक मारा नहीं के आए और इसलिए इसके बाल उतने मुलायम और गदेदा नहीं है जितने दिखते हैं क्योंकि जानवा गर्मी के लिए बाल उगाते हैं और बालो वाले कीड़े महक और अच्छा देशी के लिए इनका उप्योग करते हैं सात्वा है जपाने मकडी केकड़ा आर्थो पोड़ा सेड़ी में आने वाला यह जपाने मकड़ी केकड़े देखने में आपको कितने ही बस्तूरत लगे पर इने अनोखे जानुर को सूची में सामिल किया गया है आर्थो पोड़ा गुरूप में सबसे लंबे पैर होने का रिकॉर्ड इनी के पास है इनके पैरों की कूल लंबाई नापने पर 4 मीटर तक हो सकती है 2000 मीटर की गराई पर पाय जाने वाला यह केकड़ा देखने में किसी बड़ी मकड़ी जैसा प्रतित होता है यह केकले छोटे मोटे जीव जन्तू और मरे हुए मास को खाकर अपना जीवन यापन करते है और आटवा इस्टार नोज मोल जो की राक्षस की तरह दिखता है यह मोल्स अंदे होते है और इनकी नाग कीड़े और छोटी मचलियों को खोजने और उन्हें पकड़ने में मदद करती है जिस पर वे प्यार करना पसंद करते है पहले यह अपने बारी जाल के साथ इनकी जात सुरू करता है जिसे तकनिकी रूप से किर्णे कहा जाता है फिर इसके आंतरिक सेंसर यह निधायत करते हैं कि वस्तु खाने में सौधिष्ट है या नहीं मोल्स की नाग सबसे 70 सील स्पर्स अंगों में से एक है जिसमें एक लाग से अधीक तंतरिका अंत है आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक और हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद